जय हिंद साथियों, नमस्ते, वंदे मातरम। काफ़ी बच्चे जो लगातार कमेंट्स कर रहे थे कि सर क्या क्या हमें एडमिट कार्ड के साथ लेके जाना है। तो साथियों ये निर्देश है आप सभी के एडमिट कार्ड में ये निर्देश तो मोस्टली होंगे, परंतु देखिए यहाँ पर क्या-क्या और भी आपको इसके साथ में लेके जाना है ये भी तो आपको पता होना चाहिए। इंपॉर्टेंट निर्देश आपको दे रखे हैं, साथ में ही डॉक्यूमेंट और आपको dress code क्या लेके जाना है। देखिए dress code की मैं बात करूँ क्योंकि पिछले बार काफ़ी प्रॉब्लमें आई थी बच्चों के लेकर dress code को लेकर, तो मैं आप सभी को बताना चाहूँगा कि dress code जो होगा आपका, ठीक है, ड्रेस जो होगा आपको फॉर्मल ही पहन के जाइए, जो आप कंफर्टेबल आपको हो, ठीक है, क्योंकि बेल्ट रहेगा तो आपको बेल्ट निकालना पड़ेगा। अगर आपने कोई बाला वाला पहन रखा है, आपने धागा वागा कुछ पहन रखा है तो वो भी आपको निकालना पड़ने वाला है, ठीक है। तो आप सभी साथी ध्यान से और अच्छे से पहले से ही घर से प्रिपेयर होकर चले जाइए कि हमें कोई भी गैजेट लेकर नहीं जाना है, ठीक है। साथ में आपको क्या लेके जाना है, एक आधार कार्ड लेके जाना है। क्या है, साथ में आपको एक आधार कार्ड लेके जाना है जहाँ पर आपका पूरा जो है एड्रेस होगा, जो आपने एड्रेस फिल किया होगा, क्योंकि आधार कार्ड के बेस पर ही आपको एंट्री दी जाएगी। साथ में आपको फोर बाई सिक्स का फ़ोटो लेके जाना, ये एक बड़ा सा फ़ोटो होता है, ठीक है। जब आपको स्टार्टिंग में आपने फॉर्म भरा होगा तब लगा होगा, ठीक है। कौन सा जो सिंपल एक छोटा फ़ोटो होता है वो तो लगा ही लग, लगेगा ही लगेगा, ठीक है। और साथ में एक बड़ा सा फ़ोटो लगेगा और आपको थंब इंप्रेशन लगने वाला है, ठीक है, लेफ्ट हैंड राइट हैंड। जब आप एंट्री करेंगे, आपकी जो एंट्री होगी वो ग्यारह बजे से स्टार्ट होना है, ठीक है। ग्यारह बजे से लेकर एक बजकर तो जो है तीस मिनट, मतलब डेढ़ बजे तक आपकी एंट्री होगी। डेढ़ बजे के बाद किसी भी बच्चों को गेट के अंदर आने नहीं दिया जाएगा। दो बजे जिस दो बजे से आपका एग्ज़ाम स्टार्ट होगा और साथियों पाँच बज के बीस मिनट पर आपका एग्ज़ाम क्या होगा, क्लोज हो जाएगा। तो ये निर्देश है, मैंने आपको सारा कुछ आपको पढ़कर बता दिया है, क्या-क्या लेके जाना है, क्या-क्या अपने को साथ में लेके जाना है, ठीक है। फ़ोटो आपको लेके जाना है और अपने साथ पेन जरूर लेके जाना, क्योंकि आपका एग्ज़ाम ना साथियों, एग्ज़ाम सर हमारा ऑफलाइन होने वाला है। कैसा होगा आपका, ऑनलाइन एग्ज़ाम नहीं है, आपका ऑफलाइन मोड पर एग्ज़ाम होने वाला है, ठीक है। ये आप लोग को ध्यान रखना है, ठीक है। और सेंटर पर I hope साथियों आप सभी साथी जो है समय से पहले ही पहुंचेंगे और सारा निर्देश मैंने आपको बता दिया है। एडमिट कार्ड की दो प्रिंट आपने पास रख लीजिएगा, एक, एक एडमिट कार्ड अगर वो रखते हैं तो एक एडमिट कार्ड आपके पास होना, ये तो पीडीएफ अपने पास सेव करके रख लीजिएगा, ठीक है। डॉक्यूमेंट मैंने बता दिया, dress code आपको बता दिया, जो आपके लिए लोअर टी शर्ट हो तो आपको कहीं साथियों आपको सिर्फ और सिर्फ एग्जाम देने जाना है, ठीक है, और कुछ करने नहीं जाना है, तो सिंपली जो है कपड़े वपड़े पहनकर आप लोग जा सकते हैं, ठीक है। तो ये आ, सारा कुछ था आप सभी साथियों के लिए। हो सकता है सेशन को शेयर करिएगा, काफ़ी साथी वेट कर रहे थे कि अभी तक हमने वीडियो प्रोवाइड नहीं किया है। और साथियों जो है आ, सारा निर्देश जो है आपको जो है कब पेपर छूटने वाला है, कब जो है हमें पहुंचना है, ये सारा कुछ यहाँ पर मेंशन करके रखा है, ठीक है। आ, आपके जो पेपर होगा, पेपर जो होगा, काफ़ी बच्चे ये भी कमेंट्स करते हैं बोथ लैंग्वेजेस में पेपर होगा, आपने चाहे इंग्लिश डाला होगा तो आपको हिंदी में भी मिलने वाला है और आपको इंग्लिश में भी मिलने वाला है, ठीक है। आपने जो भी लैंग्वेज चूज़ किया है, इंग्लिश आपके लिए कंपलसरी है, इंग्लिश आएगा ही आएगा, ठीक है। सारे जो है ऑफलाइन आपको पेपर कोड मिलेगा और जितने भी स्टूडेंट रहेंगे उनका पेपर एक समान ही होगा, सिर्फ उनका जो है जैसे कि ई है किसी के पास, किसी के पास जी, अगर वहाँ बुकलेट नंबर होगा, ठीक है, तो आप उसके अकॉर्डिंग क्या होगा, आपका जो क्वेश्चन क्रमांक है वो आगे पीछे रहने वाला है। और पेपर कैसे सॉल्व करें, ठीक है, काफ़ी बच्चे जो है पहले सबसे पहले सबसे पहले जो आपका स्ट्रॉन्ग सब्जेक्ट है तो उसे आप लोग सॉल्व करिएगा, ठीक है। और स्टार्टिंग से पर जैसे पहला क्वेश्चन पढ़ा आपको जो है क्या करना है, गोला लगा देना है, दूसरा क्वेश्चन पढ़ा गोला लगा देना है, वेट नहीं करना है कि सर हम बाद में क्वेश्चन को लगाएं। काफ़ी स्टूडेंट ऐसे रहते हैं क्योंकि आप ट्वेल्थ पास आउट स्टूडेंट है और आपको नहीं पता है कि कैसे पेपर को अटेम्प्ट करना है, तो जैसे जैसे आप लोग क्वेश्चन पढ़ते जाइएगा आपको जो है अपने क्या करना है, जो ब्लैंक जो है काले गोले को करते चलना है, करते चलना है, जिससे कि आपका पेपर भी हो जाए और आपका टाइम भी कंज्यूम हो पाए। स्टार्टिंग में अगर फर्स्ट अटेम्प्ट रहता है तो आप लोग टाइम कंज्यूम नहीं कर पाते हैं, ठीक है। इसलिए क्या करें, आप लोग स्टार्टिंग से ही आप लोग क्वेश्चन को पेपर को बनाते हुए चलना है, ठीक है, और अपने पेपर सीट को भी भरते हुए चलना है, ठीक है। तो I hope साथियों आप सभी को समझ में आ चुका होगा और आप लोग को बेस्ट ऑफ लक और बहुत अच्छे से पेपर दीजिएगा। और जब पेपर दे के आए तो मुझे बताइएगा कि आपने कैसा क्वेश्चन अटेम्प्ट किया है। थैंक यू वेरी मच और जय हिंद साथियों, वंदे मातरम।